आप सभी को नमस्कार। Meena किचन में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं केक, जो सुपर टेस्टी, डिलीशियस और स्पॉन्जी होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा बाउल लिया है। उसमें हम सबसे पहले आधी कटोरी दही और एक कटोरी पिसी चीनी डालकर विस्कर की सहायता से मिक्स कर लेंगे। फिर हमने आधी कटोरी रिफाइंड ऑयल मिलाया है और इसको भी हम अच्छे से मिलाकर मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए, तब हम इसके अंदर वनीला एसेंस की चार पांच ड्रॉप मिलाते हैं और इसको भी आपस में मिला लेंगे। जब ये अच्छे से मिल जाए तो इसके अंदर अब हम मैदा मिलाते हैं। यहाँ पर मैंने डेढ़ कटोरी के आसपास मैदा ली है। मैदे को आप छान कर ही यूज करना है और अब हम मैदा को छानते हैं। जब हम मैदा को छानेंगे तब हम उसके अंदर एक चम्मच बेकिंग पाउडर और आधी चम्मच बेकिंग सोडा मिलाकर अच्छे से छान लेंगे ताकि सब चीज़ें आपस में अच्छी तरह मिल जाएं। अब हम इन चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इस बात का ध्यान रखेंगे कि डायरेक्शन हमारी एक ही तरफ रहे। और हमारा ये मिक्सचर अच्छे से मिल चुका है। अब हम इसके अंदर दूध ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने एक कटोरी दूध लिया है। दूध को हम थोड़ा-थोड़ा करके ही मिक्स करेंगे और जितनी ज़रूरत है उस हिसाब से हम दूध को मिलाएंगे। सारा दूध एक साथ ना डालें और इसको जब तक मिलाते रहेंगे जब तक कि हमारा एक स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार ना हो जाए। बिल्कुल इस तरह जैसे ही रिबन की तरह गिरने लगे तो समझो कि हमारा जो पेस्ट है वो तैयार हो गया है। इसको बनाने के लिए सिर्फ मुझे आधी कटोरी का ही दूध लगा है और आधी कटोरी दूध हमारा बच गया है। तो चलिए अब हम आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है। मेरे पास जो केक टिन होता है वो नहीं था, तो नॉर्मल जो घर में बाउल होते हैं वो लिया है और इसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। और साथ में ही मैंने बटर पेपर की जगह नॉर्मल पेपर लिया है, कॉपी का पेज है ये, तो आप इसकी जगह इसका भी यूज कर सकते हैं। आप आ, इसको इस तरह से बनाएंगे तो ये भी आसानी से बन जाएगा और कोई दिक्कत या कोई परेशानी नहीं आएगी। और जो तैयार किया हुआ जो बैटर है हमारा वो इसमें हम डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसको टैप कर लेंगे। अब मैं इसमें थोड़ा सा कोको पाउडर मेरे पास था तो मैं इसमें थोड़ा सा डाल देती हूँ और थोड़े से ड्राई फ्रूट मैंने तैयार किए थे तो ये भी मैं इसके अंदर मिला देती हूँ और मैं बाकी का मिक्सचर अब इसमें डाल दूँगी। और ये हमारा जो केक का जो बैटर है वो बनके तैयार है और इसको हम थोड़ा सा टैप कर लेते हैं।
हमारा केक का मिक्सचर बनके तैयार है। हम इसको थोड़ा सा टैप ज़रूर कर लें। अब इसको थोड़ा सा हम गार्निश कर लेते हैं। तो मैंने इसमें कोको पाउडर और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल के इसको डेकोरेट कर लिया। तो चलिए अब इसको बेक कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर पंद्रह मिनट पहले ही अपने भगोने को प्रीहीट कर लिया था। मैंने भगोने के अंदर नमक की लेयर डाली है और एक स्टैंड लगाया। आपके पास कोई स्टैंड हो या कटोरी डाल के आप इसको बेक कर सकते हो और 40 मिनट के लिए इसको बेक होने दें। 40 मिनट बाद हम चेक करते हैं कि हमारा केक कितना पक चुका है। तो केक तो पक गया है, लेकिन मैं इसको पाँच मिनट के लिए और इसको पकने दूँगी। पाँच मिनट बाद मैं फिर चेक करती हूँ। हमारा जो केक है अच्छे से फूल गया है और ये अच्छी तरह से सिक भी गया है। तो गैस कर देते हैं बंद और आराम से इसको निकाल लेते हैं। कुछ देर इसको ठंडा होने देंगे। इसको ऐसे ना निकालें कि ये बहुत गर्म है। अब ये ठंडा हो चुका है, इसको हम आराम से निकाल लेते हैं। मैंने इसको हल्का सा टैप किया और देखिए आराम से ये निकल भी गया। कोई हमें कोई परेशानी, कोई दिक्कत, कुछ परेशानी नहीं, ठीक है। तो इस तरह से आप भी घर पर आसानी से कम सामानों से आप इतना अच्छा केक बना सकते हैं। और देखिए ये वाकई बहुत स्पॉन्जी बना है, कितने अच्छे से फूल गया है और सुपर सॉफ्टी बना है। तो चलिए इसको ज़रा चेक भी कर लेते हैं। अब हम इसको काट के देखते हैं। ये देखिए कितना आराम से कट भी गया है। ये देखिए, वाओ, सुपर स्पॉन्जी, डिलीशियस। तो हमारा केक बनके बिल्कुल तैयार है।
तो आप इसे बनाइए, खाइए और फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। धन्यवाद।